पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव कॉमन सिविल कोड के विरोध करने की बात कह रहे हैं तो वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती ने राष्ट्रपति के सपने दिखाने की बात कहकर बीजेपी को घेरने की कोशिश की है। ऐसे में इन मुद्दों को लेकर R9 News के संवाददाता पुनीत मोहन ने यूपी के पूर्व डिप्टी सीएम doctor Dinesh Sharma से खास बातचीत की है। क्या कुछ उन्होंने कहा, आइए सुनते हैं।
उत्तर प्रदेश की राजनीति में आज दो बयान सामने आए हैं। पहला बयान अखिलेश यादव ने कहा है कि कॉमन सिविल कोड अगर उत्तर प्रदेश में लागू होता है तो पुरजोर विरोध करेंगे, और दूसरा बयान मायावती का कि बीजेपी राष्ट्रपति बनाने का सपना ना देखे। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी हैं। सर, कॉमन सिविल कोड का पुरजोर विरोध करेंगे अखिलेश यादव अगर उत्तर प्रदेश में लागू होता है?
देखिए, हर व्यक्ति को विरोध और समर्थन करने का अधिकार है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपने दायित्व का निर्वहन करती है, जो जनता के प्रति वो जवाबदेही भावना से जनता ने उसको चुना है, और सबको समान अधिकार हो, भेदभाव किसी के लिए नहीं हो। ये हिंदू, ये मुसलमान, ये अगड़ा, ये पिछड़ा, ये अनुसूचित, ये सवर्ण नहीं, सब भारतवासी और उत्तर प्रदेशवासी बनकर विकास की यात्रा पर सहभागी बने, ये सरकार का काम है। और कौन राष्ट्रपति बना रहा है, कौन प्रधानमंत्री बना रहा है, ये सपने कोई भी देख सकता है। सपने पूरा करना व्यक्ति के कृतित्व और व्यक्तित्व पर आधारित होता है। और जाहिर सी बात है, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जनता बनाती है। अब जनता किसी को सिफर देती है, जीरो देती है, एक देती है, दो देती है प्रतिनिधि, ये जनता का उस प्रतिनिधि के प्रति विश्वास या अविश्वास है। इसमें बीजेपी का कोई लेना देना नहीं है।
सर, एक बड़ा आरोप मायावती लगा रही कि 2022 में बीजेपी और सपा ने मिलकर हिंदू मुस्लिम करा के बसपा के वोट काटे और उनको राष्ट्रपति बनाने का सपना बीजेपी ना देखे, वो एक दिन प्रधानमंत्री जरूर बनेंगे।
अब देखिए, किसी ने किसका वोट काटा है, आ, ये तो वही लोग आपस में बता सकते हैं। जनता ने बीजेपी को वोट दिया ये हम कह सकते हैं।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो हमसे बात कर रहे थे पूर्व उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि अखिलेश यादव का विरोध करना, क्योंकि वो नेता विपक्ष हैं, अगर वो किसी बिल का विरोध करते हैं तो वो विरोध कर सकते हैं। और दूसरी तरफ मायावती जो बयान दे रही हैं कि उनके वोट काटे गए हैं, जनता ने 2022 के इस चुनाव में बीजेपी को भरपूर समर्थन दिया है, उन्हें एक बार समीक्षा करनी चाहिए कि आखिर उनके वोट क्यों कटे हैं। कैमरा पर्सन रोशन के साथ Puneet Mohan, R9 News, Lucknow.